हमारे कानपुर के पास एक आश्रम है, श्री हनुमान जी का पीठ है। वहाँ जो महाराज जी थे वो बड़े सिद्ध थे, उनका नाम था शोभन सरकार। उनके आश्रम पर पहले प्रसाद वगैरह की व्यवस्था नहीं थी। गांव का एक आया आदमी, उसने कहा सरकार आज्ञा होती तो प्रसाद की दुकान लगा लेते। तो ऐसे वो घास में लेटे रहते थे। कहन का करी हो प्रसाद, श्री हनुमान जी तो 56 पावत हैं, आनंद में रहते, जाओ। लगा रहा कई महीनों तक। किसी ने कह दिया सरकार गरीब आदमी है, कल्याण हो जाएगा, प्रसाद तो दूर से वहां चढ़ता है, अंदर नहीं जाता है। बन गया साहब, प्रसाद बनने लगा, बाहर से अंदर चढ़ने जाने लगा। दुकानदार ने अपना घर भी बनवा लिया। जब चल पड़ी यात्रा, चल पड़ी चल पड़ी, तो वो भी थोड़ा बढ़ाने लगा, रेट बढ़ाने लगा, फिर शुद्धता में भी दिमाग लगाने लगा। एक बार सरकार ने उसको बुलाया, काहे शुद्ध घी में मिलावट करत हो कहा? कहे नहीं सरकार। दोबारा फिर बुलाए महाराज जी, फिर पहुंचा। कहते हैं श्री महाराज जी ने कहा एक बात समझाया, समझ में नहीं आया, उसके मुख से निकल गया, सरकार परता नहीं परता है। श्री महाराज जी ने कहा जाओ परेगा। बस, बहुत कम बोलते थे। श्री हनुमान जी की सेवा से वो घर बनाया था।
एक सप्ताह के अंदर बने बनाए घर की छत ही नीचे आ गई। आके रोने लगा, काए कैसे आए हो? रोवे जाए। सरकार की करुणा कृपा बरसी। कहने का अर्थ ये है कि प्राप्ति भगवान की कृपा है, इसको माना करो। मनुष्य के करने से कुछ होने वाला। देखो, जो आया है वो नंगा आया है, जो आया है वो, लेकिन कोट पहिर के जाएगा है क्या? गीत कहता है तो हर खोल ली है बनल लंगोटा हो, खोता छोड़ के जाए
के परी।
तो हर खोल ली है बानल लंगोटा, खोता छोड़
के जाए परी।
काहे माया में
माया भुलाइल बड़ा तोता हो, खोता छोड़ के जाए के पड़ी।
खोता छोड़ इहवा
स्वार्थ खातिर निमन बाउर होता हो,
अपना
स्वार्थ खातिर निमन बाउर होता हो, खोता छोड़ के जाए के पड़ी।
काहे
माया में भुलाइल बड़ा तोता हो, खोता छोड़ के जाए के पड़ी।
जिस परिवार के लिए हम अन्यथा धर्म त्याग कर सामग्री संग्रह करते हैं, वह परिवार भी हमारे संग नहीं चलता।
एक बड़ा जहरीला गीत है। लोगवा काहे खातिर डाकू, लोगवा काहे खातिर डाकू बेईमान बनल बा, जब ये दहिया चारे
दिन के मेहमान बनल बा, जब ये दहिया चारे दिन के मेहमान बनल बा।
लोगवा
काहे खातिर डाकू, लोगवा काहे खातिर डाकू बेईमान बनल बा, जब ये दहिया चारे दिन के मेहमान बनल बा, जब ये दहिया चारे दिन के मेहमान बनल बा।
ये गीत कल सुनाएंगे, कल सुनाएंगे। अयोध्या कांड में गीत आपको सुनाएंगे।